एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो मुझे उम्मीद है कि सब अच्छे से होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं किस तरह से आप अपने परसेंटेज को इंक्रीज़ करोगे, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट परेशान है, सर हमारा परसेंटेज जो इंक्रीज़ नहीं हो रहा है, सेमेस्टर एग्जाम के अंदर हमारा परसेंटेज 80 85 के बीच में है, हम चाहते हैं हमारा परसेंटेज जो है 90 95 प्लस तक जाए, ठीक है। तो मैं कुछ आज ऐसा पॉइंट्स बताऊंगा जिसको आपको याद रखना है, उस पर अमल करना है ताकि आपको बेनिफिट इसका मिले और आपका परसेंटेज इंक्रीज करे। और डेफिनेटली अगर आप इस पे अमल करते हो तो आपका परसेंटेज इंक्रीज करेगा। तो वीडियो को आखिर तक देखिए, अगर आप आखिर तक देखेंगे तो सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे और समझ में आएंगे। तो पहले पॉइंट्स की तरफ बढ़ते हैं। जो पहला पॉइंट्स है, थिंक लेस do more. आपको सोचना बहुत कम है। आप क्या करते हो, बुक खोलते हो, दो लाइन पढ़ा कि नहीं और सोचने लगते हो बड़ी बड़ी, 95% आएंगे, 98% आएंगे। भाई पहले आपको मेहनत करना पड़ेगा ना, आप अगर मेहनत करोगे तो गेट करोगे। तो मैं यही कहता हूं कि देखो, बिल्डिंग के आखिरी हिस्से पे पहुंचना है, टॉप पर पहुंचना है आपको, तो फिर आपको पहले माले पे तो चढ़ना पड़ेगा, या लिफ्ट से जाओ या सीढ़ी से जाओ। तो भाई पहले आपको हार्डवर्क तो करना पड़ेगा ना, तो सोचना कम कर दो, ठीक है, बस मेहनत करते जाओ। तो पहला काम क्या करना, आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करना है, सोचना कम है। और बार बार जब भी ये ख्याल आए आपके दिल में कि ये होगा वो होगा, तो सोचने से पहले ये सोचो कि भाई ये करेगा, मेहनत करेगा तो ही होगा, नहीं तो कुछ नहीं होने वाला, नहीं तो सब के सब शेख चिल्ली के ख्वाब रह जाएंगे, ठीक है। नंबर दो पॉइंट, अवॉइड सोशल प्लेटफॉर्म। अगर आप फेसबुक वगैरह यूज़ करते हो जिसमें रील्स देखते हैं, इंस्टाग्राम पर रील्स देखते हो, या कोई और प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बहुत ज़्यादा टकाटक आ गया है, तो वहाँ पर रील्स वगैरह शॉर्ट वीडियोस फालतू के जो वो सब देखना बंद करो, ठीक है। हम क्या करते हैं, अगर कोई शॉर्ट वीडियो देखने लगते हैं, रील्स देखने लगते हैं, तो एक के बाद एक के बाद रील्स आने लगते हैं और हमारा आधा घंटा एक घंटा कहाँ चले जाता पता ही नहीं चलता। तो हमारे लिए टाइम है ना बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस पर हमको ध्यान रखना है। तो टाइम हमें बर्बाद ज़रा भी नहीं करना है। किसी भी तरह के सोशल जो साइट्स है उनका इस्तेमाल हमको बंद कर देना है। इंस्टा, फेसबुक या कुछ भी ऐसे मिलते हैं हम लोगों को, उसका इस्तेमाल ज़रा भी नहीं करना है, ठीक है। तो आज से हमको इरादा करना है कि भाई हमको कोई भी फालतू काम नहीं करना, हमारे लिए एक एक वक्त बहुत कीमती है, क्योंकि जब एग्जाम आ जाएगा ना, जैसे जैसे एग्जाम करीब आएगा आपको प्रेशर बढ़ते जाएगा दिमाग पे, ठीक है। कंप्लीट सिलेबस टिल दिसंबर, दिसंबर से पहले पहले आप सिलेबस कंप्लीट कर लो। स्कूल में नहीं हुए तो यूट्यूब वगैरह के जरिए या आपके कोचिंग वगैरह में है तो वहाँ से सिलेबस कंप्लीट हो जाएंगे, मुझे उम्मीद है। तो आप फटाफट सिलेबस कंप्लीट करो, क्योंकि दिसंबर के बाद लास्ट ऑफ दिसंबर के अंदर प्रीलियम जो आपका एग्जाम है, प्रीलियम आपका स्टार्ट हो जाएगा। कुछ जगह जनवरी के फर्स्ट हफ्ते में स्टार्ट होता है, कुछ जगह दिसंबर के लास्ट वीक में स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो उससे पहले पहले आपको पूरा सिलेबस खत्म कर देने का है, एंड कर देने का है। और उसके बाद बच्चों याद रखो, आपको प्रैक्टिस अच्छे से करना है, सेपरेट टाइम देना है मैथ्स के लिए, ठीक है। क्यों मैथ्स के लिए देना है? क्योंकि आपको मालूम है हॉट क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि हॉट क्वेश्चन कितने आते हैं, 22 मार्क्स के टोटल आती है, 11 मार्क्स अलजेब्रा में आता है, 11 मार्क्स Geometry में, टोटल 22 मार्क्स। अगर ये 22 मार्क्स आपका निकाल देते, 22 मार्क्स निकाल देते, तो आपके हाथ में कितना बचता है, सिर्फ 78 मार्क्स बचेगा।
ठीक है। तो ये क्या है आपके ख्वाब के ऊपर, आपका जो ख्वाब है 95 प्लस उसके ऊपर पानी फेर देगा। तो इसको आपको ध्यान देना, थोड़ा टाइम देना है, ठीक है। तो हॉट क्वेश्चन के लिए आपको टाइम देना है। मैं हॉट क्वेश्चन की जो सीरीज भी स्टार्ट कर चुका हूँ और डेली सिर्फ एक क्वेश्चन डाल रहा हूँ, तो आपको बहुत ज़्यादा नहीं, डेली 10 से 12 मिनट निकालना है, वो वीडियो देखना है और राइट डाउन करना है, ठीक है, वो कर लेना है। इसके अलावा Navneet के प्रैक्टिस सेट भी मैं सॉल्व कराया हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बच्चों, वो जरूर जाके चेक करो और वीडियोस देख लो ताकि मैथ्स के अंदर आप पूरा परफेक्ट हो जाओगे, मुझे उम्मीद है। और मैथ्स के अंदर डेफिनेटली आपका 95 प्लस मार्क्स मिलेगा मिलेगा अगर आपने पूरा प्रैक्टिस सेट Navneet का देख लिया और हॉट क्वेश्चन कर लिया तो। फिर बात करते हैं हम लोग रिविजन और सैंपल पेपर। तो रिवीजन के लिए मैथ्स के लिए वो बताया मैंने, और भी अगर रिवीजन करना है और सैंपल पेपर सॉल्व करना है तो मैं Navneet का जो प्रैक्टिस पेपर होता है मैं उसका सजेशन करूंगा आपको कि Navneet का प्रैक्टिस पेपर आप सॉल्व करो, ठीक है। ये इस साल का Navneet का प्रैक्टिस पेपर है, देख लो अच्छे से, ये आपके कोई भी करीब के बुक स्टोर पे मिल जाएगा तो वहां से आप खरीद लेना, ठीक है। इसमें हर जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर पांच पांच जो है प्रैक्टिस पेपर दिया है, उसको आपको अच्छे से सॉल्व करना है, उसको अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। आपको एक टाइम टेबल बना लेना है कि डेली एक पेपर सॉल्व करना है। एग्जाम तक आप 2 से 3 बार जितने पेपर है सबके सब सॉल्व कर डालो और अच्छे से परफेक्ट प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। मैथ्स सेक्शन तो मैं करा ही दूंगा, उसके वीडियोस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलो, और वो वीडियोस मैंने जो आपको लिंक, अ, डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से आप देख सकते हो। आगे बात करते हैं हम लोग बेस्ट फाइव। जो बेस्ट फाइव रूल्स है वो याद रखो, जो बेस्ट फाइव होते हैं उसी के ऊपर आपका परसेंटेज बनता है। तो 5 सब्जेक्ट आप चुन लो, कोई भी 5 सब्जेक्ट आप चुन लो। जैसे आपने चुन लिया इंग्लिश लैंग्वेज, फिर उसके बाद मैथ्स चुन लिया, सोशल चुन लिया जिसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी हो गया, 3 हो गया, चौथा साइंस हो गया, ठीक है। अब पांचवा, अब कोई भी लैंग्वेज ले लो, ठीक है, जिस लैंग्वेज में आप माहिर हो। अगर लैंग्वेज में हिंदी है तो आपको उसमें इंप्रूवमेंट करो और मार्क्स लाओ, ठीक है। तो आपको 5 सब्जेक्ट को चुन लेना है, उसी के अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत करना है ताकि आपका परसेंटेज जो है 95 प्लस रहे या 90 प्लस रहे, ठीक है। तो बेस्ट फाइव के हिसाब से चलना है। और इंग्लिश वगैरह में बच्चों का मार्क्स बहुत ज़्यादा कटता है तो इंग्लिश का भी ध्यान रखना है। इंग्लिश के अंदर इंग्लिश का जो सेक्शन के अंदर जो रहता है ग्रामर का सेक्शन, उसको परफेक्ट करना है। वो परफेक्ट नहीं होते तो उसकी वजह से जो आपका डिस्क्रिप्टिव राइटिंग वाला सेक्शन है जहाँ पे आपको वर्बल नॉन वर्बल करना रहता है और उसके बाद वहाँ पे स्पीच लिखना रहता है, वहाँ पे मार्क्स कट जाते हैं, ठीक है। ग्रामर अच्छा करना है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।